365 डेज करंट अफेयर्स आज का इंपॉर्टेंट वीडियो रे ये रहा आपके सामने। Will the west imperialistic past be the Chinese future? जाहिर सी बात है, क्या पहले जो इंपीरियलिस्टिक आइडियोलॉजी थी, जो साम्राज्यवादी आइडियोलॉजी यूके एंड ऑल लेके चलता था, क्या फ्यूचर में China करने जा रहा है या China ऑलरेडी स्टार्ट कर चुका है ये चीज़ करना? बहुत बड़ा क्वेश्चन है, दिमाग में रखिए। ऐसे ही India, USA, G seven, Japan, other countries परेशान नहीं हैं। ऐसे ही वियतनाम से लेकर अदर कंट्रीज समझ रही हैं कि ये क्या करने जा रहा है। एक बहुत बड़ा गेम है जिसको समझने की ज़रूरत है। China बच्चा नहीं है, बहुत प्रॉपरली वो इम्प्लीमेंटेशन करने की कोशिश में लगा है, बहुत प्रॉपरली वो काम कर रहा है, बहुत प्रॉपरली चीज़ें बदलने के लिए लगा हुआ है। इन चीज़ों को समझना बहुत ज़रूरी है और जानना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि जब तक आप इन चीज़ों को समझ और जान नहीं लेते तब तक आपके साथ प्रॉब्लम बनी रहेंगी। तो आइए बिना देरी के अपना वीडियो स्टार्ट करते हैं। क्या Imperialism इंटरप्टेड हो रहा है? एज ऑब्वियस है, आज की डेट में तो Imperialism इंटरप्टेड हो ही रहा है। जब से बिल्ड बैक बेटर world के साथ नेशंस जुड़ना स्टार्ट हो रहे हैं, इनके बेल्ट रोड इनिशिएटिव के अपोजिट एक और इनिशिएटिव लाया जा रहा है। कोशिश की जा रही है कि China के डेप्ट ट्रैप को ख़त्म किया जाए। तो आइए पहले चीज़ें समझने से पहले एक बैकग्राउंड पे चलते हैं, ताकि आपको ये आइडिया लग जाए कि किस तरीके से China ये काम करता था और world में पहले से क्या हो रहा है। देखिए, पहली चीज़ ये कि ट्रंप ने इस चीज़ के लिए, सॉरी, जो बिडेन साहब ने अभी एक चीज़ बोली कि build back better world together. तो बिल्ड बैक बेटर world जो आइडियोलॉजी है बहुत इंपॉर्टेंट थी। यूनाइटेड नेशन ने ये चीज़ बोली, इसको लोगों ने एक्सेप्ट किया और इन्होंने कहा नहीं ठीक है, चलिए कुछ अच्छा करते हैं, साथ में मिलके करते हैं। तो जी सेवन भी स्टार्ट था, इवन India भी इस इनिशिएटिव में जुड़ेगा, उम्मीद यही है। अब देखिए China क्या करता है। China को ये लगा कि हम बेल्ट रोड इनिशिएटिव को लेके चलते हैं। world बेल्ट रोड इनिशिएटिव को पहले one belt one road initiative बोला गया, फिर उन्होंने कहा भाई वन आप नहीं लगा सकते, तो इसे बेल्ट रोड इनिशिएटिव बनाया गया। और इस इनिशिएटिव के थ्रू China को ये मौका मिला कि वो दूसरी कंट्रीज के डेवलपमेंट में और उनके इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट में हेल्प करे, जैसे पोर्ट्स बनाना, रेल लिंक बनाना, road connectivities, highways, smart cities develop करना, है ना, और उसके साथ रेल लिंक है, सारी चीज़ें जितने भी आपके डेवलपमेंट के प्रोसेस हैं वो सारे बनाने के लिए इन्होंने हैवी लोन देने स्टार्ट कर दिए। भाई इनके पास बिजनेस के बाद पैसा बहुत था, एक बड़ी पावर थे, तो इन्होंने सबको पैसा देना स्टार्ट कर दिया। उन्होंने पैसा देना स्टार्ट किया तो पहली चीज क्या है, एक होता है डेवलपमेंट ग्रोथलेस, एक होता है development which gives you growth. तो China का जो डेवलपमेंट है ग्रोथलेस डेवलपमेंट है। China की सबसे बड़े इशू क्या है बेटा, ये जो डेवलपमेंट करती है इसको ग्रोथलेस डेवलपमेंट हम मानते हैं, क्योंकि China ने जो भी डेवलपमेंट किया वहां पर उस मैन पावर को, उस कंट्री के मैन पावर को यूज नहीं करते, ये उस पर्टिकुलर कंट्री में जाते हैं, अपने प्रिपेयर गुड, अपने इंजीनियर, अपने लेबर, अपने लोगों को ले जाते हैं और उसको एक तरीके से आर्मी बेस बना देते हैं और इस एरिए में अदर सिविलियन को अलाउ नहीं करते और अकेले काम करते हैं। अगर इनको रखते भी तो बहुत ह्यूमिलेट करते हैं।
और ये अपना डेवलपमेंट अपनी मर्जी से करते हैं। और जहाँ जाते इन्हें लगता है कि भाई इनकी बकैती है, ये जिस एरिया में है ये एरिया इनके बाप का हो गया, तो चलो वहाँ जो भी मन करे वो करते हैं, जैसे मन करे वैसे करते हैं, हमको किसी की ज़रूरत नहीं है, हम अपनी मर्जी से काम करेंगे और उस कंट्री का ना नियम हम पे लगेगा ना कानून लगेगा, ऐसी की तैसी में जाए वो कंट्री। इस तरह करते हुए इन्होंने बर्मा को भी, ठीक है, थोड़ा बहुत बांग्लादेश को भी, फिर श्रीलंका को तो बहुत बुरी तरह कैप्चर कर चुके हैं, अभी इस पे आएंगे, मालदीव्स हो गया, पाकिस्तान हो गया, ठीक है, जिबूती हो गया, कीनिया हो गया, है ना, तो मॉरिशस तक पहुंच सकते थे बट देखते हैं कब तक पहुंचते हैं, चीज़ें तो बहुत कर चुके हैं। इसके बाद पेपुआ न्यू गिनी चले गए, पलाऊ चले गए, फिलीपींस चले गए, तो इन बहुत जगह ये जा रहे हैं, ऐसा नहीं है कि ये नहीं जा रहे, चीज़ें कर रहे हैं। पलाव और मार्शल आइलैंड, इन सब जगह जहाँ जहाँ रेड दिख रहा है वहाँ वहाँ ये भाई साहब अपनी पावर बढ़ा रहे हैं। तो अब बात ही आती है भाई लोन। अब लोन आप देखिए पाकिस्तान को 16 बिलियन दे चुके हैं ग्वादर पोर्ट के लिए। अब जाहिर सी बात है वापस तो ले नहीं पाएंगे। हम्बनटोटा को जब 8 बिलियन दिए थे ये वापस नहीं लिया, तो हम्बनटोटा पोर्ट है इन्होंने ले लिया 100 सालों के लिए, और क्या चाहिए। इंफ्रास्ट्रक्चर के डेवलपमेंट में इन्होंने बहुत लोगों को बहुत पैसे दिए हैं, बहुत बुरी कंडीशन दुनिया की है। अब इतना पैसा देने के बाद जब ये कहते हैं कि भाई मेरा पैसा वापस दो, टाइम हो गया आपके लोन देने का, तो भाई कंट्री कहती है साहब इतना पैसा तो हमारे पास है नहीं, हम आपको दे कैसे। तो कहते हैं कोई बात नहीं, ये एरिया हमें दे दीजिए, और भी एरिया आप डेवलपमेंट के लिए दीजिए, हमसे और पैसे ले लीजिए। तो एक लालच की तरह चलते हैं। तो China ने प्लान बनाया है कि हम पूरी दुनिया को एक लालच से गेन करेंगे और उनको लालच देके पैसा फेंक फेंक के उनकी चीज़ें करते रहेंगे। अब देखिए एक बहुत अच्छी इमेज आपके सामने, डेप्ट ट्रैप। इन्होंने लिखा welcome to China's BRI water park. लोगों को लगा ये वाटर पार्क है, लोगों ने कहा चलो पुअर नेशन पैसा फेंक रहा था, पैसा लेते रहे पुअर नेशन से। इन्होंने कहा यार मजा आएगी, चलो अंदर चलते हैं, अंदर आने के बाद हमें बहुत अच्छा लगेगा और उसके बाद यार मज़ा आएगी, हमारा देश भी डेवलप होगा, हमारे पास भी पैसा आएगा और हमें कुछ करना नहीं, सब China कर देगी। सब ने कहा चलो, ये लोग चले गए। अंदर गए तो भाई इन्हें बंद कर लिया गया, गुफा में कहा गया तुम्हारी ऐसी की तैसी, अब तुम बाहर निकल के दिखाओ। इसको बोलते हैं डेप्ट ट्रैप। मतलब पहले आपको खूब पैसा दिया, खूब पैसा दिया, लालच दिया और उसके बाद कहा ला बेटा पैसा वापस दे, तेरा टाइम खत्म। ये चीज़ें डेप्ट ट्रैप में आती हैं। जोग्राफिकली स्पीकिंग अगर बात करेंगे तो जाहिर सी बात है बिलियन ऑफ डॉलर्स इन्होंने लगाए, 2005 से स्टार्ट किया और 2017, 18, 19, 20 से लगातार पैसे लगाते जा रहे हैं, लगाते जा रहे हैं, लगाते जा रहे हैं। अफ्रीकन कॉन्टिनेंट में तो इन्होंने इतना पैसा लगा दिया, जिबूती, कॉन्गो, जाम्बिया, जिबूती में अपना नेवल बेस तक तैयार कर लिया, इस कंट्री को कंट्रोल कर रहे हैं, यहाँ पर इनके रूट्स चल रहे हैं, जिम्बा, जा, जाम्बिया में भी वही चल रहा है, कॉन्गो में भी वही चल रहा है। हर एक कंट्री में ये बहुत ज़्यादा अपनी हार्शैलिटी दिखा रहे हैं, वहाँ के रूल्स चेंज कर रहे हैं। तो इन्होंने एक पूरा दिमाग चलाया कि डॉलर को जो इनके पास हाईएस्ट फॉरेन रिजर्व है उसको उन्होंने यूज़ किया और बहुत वेल प्लान तरीके से यूज़ किया और पूरी दुनिया को कैप्चर करने की कोशिश की। अब इनको ये दिखा कि भाई India जैसी कंट्री तो इनके पास फर्चेगी नहीं, भाई एशिया में बहुत बड़ी इकोनॉमी है, भाई रशिया इस टाइम पे परेशान है, India थोड़े ना है। तो इन्होंने India को स्ट्रिंग ऑफ पर्ल्स के ऑपरेशन के थ्रू घेरना स्टार्ट कर दिया। बांग्लादेश हो गया, म्यांमार हो गया, China हो गया, है ना, मालदीव हो गया, पाकिस्तान हो गया, है ना, इस तरीके से इन्होंने स्ट्रिंग ऑफ पर्ल्स के ऑप्शन से इन्हें घेर लिया। India भी बहुत जगह बैठा है भाई, आप जितने पोर्ट्स बना रहे हो उससे ज़्यादा उसके पास है कार निकोबार, पोर्ट ब्लेयर, हमारी कंट्री में ही चार चार पोर्ट्स हमने बना रखे हैं जो आपके लिए मेन नेवल बेस लेके बैठे। तो आप ऐसा नहीं इतनी जल्दी India को टैकल कर पाओगे। इसके बाद हमने ईरान में भी अपने आप को कंट्रोल में रखा और चाबहार पोर्ट को भी हमने डेवलप कर दिया। तो हम और भी अपने डेवलपमेंट प्रोसेस में लगे हुए हैं, चीज़ें अपनी आगे बढ़ाने की कोशिश में लगे हैं। China ने बहुत बड़ा काम किया, China ने और आगे अपनी चीज़ें बढ़ाई और इन्होंने फिर सी पैक दे दिया, China पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर, जिसके थ्रू सोलह बिलियन डॉलर पाकिस्तान ले चुका और उसकी औकात नहीं उसे चुकाने की। अब बात आती है श्रीलंका की। श्रीलंका ने कई सारी डील्स हमसे कैंसिल की, रीज़न था China. जैसे जब ईस्ट India कंपनी India में आई तो पोर्चुगीज़ जो थे वो पहले से मुगल में जहांगीर के पास थे, तो उन्होंने ईस्ट India कंपनी या ब्रिटेन की मदद करने से मना कर दिया। वही चीज़ यहाँ पर हो रही है कि एक राजा बैठा है और एक कंपनी पहले से वहाँ के बैठी है जो रूल करना चाहती है, तो India को एक वेलफेयर भी नहीं करने दे रही। अब China में इन्होंने कहा कि साहब हम अपनी एक स्मार्ट सिटी बनाएंगे, इलेक्ट्रॉन सिटी बनाएंगे, ये हमें दे दीजिए, इस इलेक्ट्रिसिटी को हम अपने लिए डेवलप करेंगे, यहाँ पर चाइनीज़ रहेंगे, चाइनीज़ यहाँ से सारे काम करेंगे। तो इन्होंने उनका लैंड ले लिया। इन्होंने कहा यहाँ पे आपका रूल्स नहीं चलेंगे, यहाँ रेगुलेशन नहीं है, आर्मी हमारी रहेगी, रूल्स हमारे रहेंगे, रेगुलेशन हमारे रहेंगे। मतलब श्रीलंका के अंदर एक मिनी China ये तैयार करने जा रहे हैं। तो ये क्या कॉलोनी का कॉन्सेप्ट नहीं हुआ? कॉलोनी का कॉन्सेप्ट एज इट इज़ है, कैसे है मैं आपको फ्यूचर में भी बताऊंगा। बस ये समझिएगा कि China में, China ने श्रीलंका में जाकर एक ट्रेडिंग मर्चेंट बन के उनके इकोनॉमिक गेन्स को देते हुए यहाँ आए थे और आज उसको पूरी तरीके से कैप्चर कर चुके हैं। तो मतलब ये जो एशियन एलिफेंट है ये ड्रैगन के कब्जे में जा चुका है। अब देखिए इनके साथ क्या है, ये थोड़ा डिसिप्लिन से बाहर रहते हैं। इनके हर एक सोल्जर्स को आर्मी ड्रेस पहनाई जाती है ताकि दिखे कि हम यूनिफॉर्म हैं और हम आर्मी पहने, हम डेकोरम में हैं। तो ये अपनी बकैती दिखाने की कोशिश करते हैं कि भाई तुम्हारी सॉइल पे तुम्हारी कंट्री की औकात नहीं है, सिर्फ हमारी है, हम जो चाहें वो करेंगे। तो बहुत एग्रेशन में बहुत एक्टिव रहते हैं, आर्मी ड्रेस पहनते हैं। तो इसके लिए श्रीलंका ने ऑब्जेक्शन किया कि भाई ये आर्मी ड्रेस पहन के नहीं रह सकते, इनको जो ऑप्शन है उनको वही करना चाहिए। ऐसे India श्रीलंका पर थोड़ा निगेटिव इम्पैक्ट पड़ रहा है, तो इसके लिए एम्बेसी से बोला गया है। देखते हैं चाइनीज़ एम्बेसी क्या जवाब देती है। इसी की तरह ये अफ्रीका में गए, अफ्रीका में भी बहुत बुरी कंडीशन की। अफ्रीका में गए तो लोगों को लगा भाई China आ रहा है, हमारे सारे दुख दर्द दूर हो जाएंगे, भुखमरी दूर हो जाएगी, हमारे पास पैसा आएगा, काम आएगा, तो चलो China को वेलकम करते हैं। पर China ने तो वही किया जो India में आके किया। India को लगा पैसा आ रहा है, पर जैसे ही दीवानी और फौजदारी दोनों राइट इनको मिल गए बंगाल, बिहार, उड़ीसा के, बस मैटर ख़त्म हो गया इनका। इसके बाद अब यूएस क्या करना चाहता है, यूएस कह रहा है कि भाई <clears throat> तुम्हारी इकोनॉमी और हमारी इकोनॉमी में अंतर है, बट तुमने हमारा बहुत ज़्यादा यूएस का चीज़ें रखी हुई हैं, तो जाहिर सी बात है बहुत सारा यूएस डेप्ट जो है है ना, इनसे बाय करता है, जिसके चक्कर में डॉलर की वैल्यू बढ़ी रहती है। China लार्जेस्ट फॉरेन होल्डर है यूएस ट्रेजरी का, ये बहुत बड़ी चीज़ है। China अमेरिका का लार्जेस्ट बैंकर है जो इसे लिवरेजेस देता है। तो भाई China को अमेरिका का छोड़ पाना बड़ा मुश्किल है आज की डेट में भी। यूएस की इकोनॉमी काफ़ी हद तक China के रहमो करम पर आज चल रही है, ये यूएस भी जानता है। अब यूएस की इकोनॉमी की अगर आप बात करेंगे भाई 2016 में ये देखिए, इसके बाद आज देखिए, आज China की इकोनॉमी कहाँ पहुँचती जा रही है, अप्रोचेस जीडीपी बेस, और यूएस देखिए आज भी वहीं बैठा है। तो ये बढ़ रहे हैं, वो नहीं बढ़ रहे, तो ये चीज़ें बढ़ाने की ज़रूरत है इंटरनेशनल डॉलर में, इन चीज़ों को समझना। अब आते हैं ईस्ट India कंपनी पर। देखिए ईस्ट India कंपनी जब 1600 में बनी तो एक मियर मर्चेंट कंपनी बन के आई, लोगों ने इसको वेलकम किया, इसकी मदद की, इसको फैक्ट्रीज बनाने को दिया, इसको पोर्ट डेवलप करने को दिया। बाद में इसने क्या किया, इसने उसी कंट्री को गुलाम बनाकर रूल करना स्टार्ट कर दिया। सेम कॉन्सेप्ट आज की डेट में चला है, जैसे देखिए डेप्ट ट्रैप पाकिस्तान में आ गया, सीपेक लाए हैं और सीपेक में लग रहा है लोगों को बड़ी अच्छी चीज़ है, बट सीपेक अच्छी चीज़ नहीं है। सीपेक कहीं ना कहीं इन सबको धोखा देने और बर्बाद करने का तरीका है। इस चीज़ को इन लोगों को समझना पड़ेगा जो ये लोग समझ ही नहीं रहे। China और पाकिस्तान आपस में ही हैं, बट पाकिस्तान की और चाहे India की दुश्मनी का China ने फ़ायदा उठाया और आज पाकिस्तान को भी डेप्ट ट्रैप में फंसा दिया और पाकिस्तान फंसता चला जा रहा है। सीपेक का डेप्ट इतना है कि India पूरी पाकिस्तान इकोनॉमी अगर चाहे तो मिलकर इस डेप्ट को नहीं चुका सकती। इस चीज़ को पाकिस्तान में बहुत लोग समझ रहे हैं, पर बहुत लोग नहीं समझ रहे। अब India, पाकिस्तान और China में बात करें तो India तो सेफगार्ड है, इनकी पॉलिसीज़ में नहीं फंसा, पर जो कंट्रीज़ फंस रही हैं आने वाले टाइम पे एक Imperialistic आइडियोलॉजी मिलेगी, ठीक है, एक कम्युनिस्ट कंट्री से Imperialistic Country बन जाएगा China और पूरी दुनिया को कैप्चर करके अपने कंट्रोल में रख लेगा। यही एक टेंशन है जिसके चक्कर में यूएसए, India, जापान, ऑस्ट्रेलिया सबने क्वाड बनाया। अदर वेस्टर्न पावर्स कोशिश कर रही हैं China को कंट्रोल करने के लिए, क्योंकि पुअर कंट्रीज इस चीज़ को नहीं समझे, इसीलिए बिल्ड बैक बेटर world लाया गया है ताकि हम इन चीज़ों को बेहतर तरीके से बना पाएँ। इसी तरह मालदीव्स के साथ बहुत बुरी हालत हुई, मालदीव्स में भी इन्होंने आइलैंड्स खरीद लिए और वहाँ पर भी अपना नेवल बेस और मिलिट्री बेस बनाकर बैठे हैं, वहाँ पे अपनी सिटी और टाउन डेवलप कर रहे हैं, तो वहाँ की गवर्नमेंट भी इनके साथ झुकी। वही श्रीलंका भी कर रहा है, वही बांग्लादेश भी कर रहा है। बांग्लादेश एक साइड तो India की बात करता है, दूसरी साइड China के साथ मिला रहता है। तो आसपास की जितनी पुअर कंट्रीज़ हैं जिनसे India को थोड़े भी डिस्प्यूट्स हैं वहाँ पे जा रहा है, और जो फ्रेंडली हैं उनको भी कैप्चर कर रहा है। नेपाल देखिए, नेपाल भी ले ली। अब पूरी दुनिया श्रीलंका, पूरी दुनिया China के अपोज खड़ी है। वो चाहती है China Imperialistic आइडियोलॉजी न लाए, जिसको हमने बहुत मुश्किल से पूरी दुनिया से ख़त्म किया है। ये इकोनॉमी के टर्म पर, डेवलपमेंट के नाम पर पूरी Imperialistic आइडियोलॉजी लेके आ रही है और पूरी दुनिया को दोबारा कैप्चर करने की कोशिश कर रही है। सौ से ऊपर देश इसके पास हैं और उसमें से कई डेप्ट ट्रैप पॉलिसी में फंसे हुए हैं, बहुत बुरी दशाओं में चल रहे हैं। इन चीज़ों को बदलने की और सुधारने की ज़रूरत है, उसके बिना काम नहीं चलेगा। China वही कर रही है जो ईस्ट India कंपनी जाके करी, वो गई थी कंपनी बना के आई है, build road बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव पे, बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव के थ्रू ये वही काम कर रही है जो यूके ऑलरेडी सोलह सौ में करके गई। लोगों को समझने की देरी है, जब जब तक समझेंगे तब तक बहुत देर हो जाएगी। जो वेस्टर्न world और इंडियन जैसी कंट्री समझने की कोशिश करें, इनसे ट्रैप से बाहर निकालें, पर जाहिर सी बात है आपको फिनेंशियल इतना एड कोई भी कंट्री नहीं दे सकती जितना China इस टाइम पे दे रही है। तो China की इस आइडियोलॉजी को टैकल करना, कंट्रोल करना जरूरी है, वरना वो दिन दूर नहीं फिर दुनिया किसी कंट्री के कंट्रोल में आ जाएगी। तो आज इस लेक्चर में इतना ही बच्चों। अगर आपको अच्छा लगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करिए। डिसलाइक करने का आपके पास पूरा अधिकार है, अगर आपको कोई भी चीज़ बुरी लगी तो प्लीज़ इसे डिसलाइक करिए। Instagram चैनल पे आप मुझे फॉलो कर सकते हैं अगर चाहते हैं। Instagram अकाउंट पे तो सात्विक अंडरस्कोर राणा 26 पे आके आप मेरे से बात कर सकते हैं, चीज़ें बता सकते हैं। आज इस वीडियो में इतना ही। गॉड ब्लेस यू ऑल। जय हिंद, वंदे मातरम।